Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys. I hope you all are good. Myself Rajat Singh और आप सभी का स्वागत है engineersadda के इस प्लेटफॉर्म पे। गाइज आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ सभी के सभी इंपॉर्टेंट IS Code की जो आपके एग्जामिनेशन में बार-बार पूछे जाते हैं। जी हाँ, जैसे कि I S 456 आप लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो तो उसका नाम आपको याद है और आपको ये भी पता है कि आरसीसी में यूज़ हो रहा है, कंस्ट्रक्शन डिज़ाइनिंग में यूज़ हो रहा है, आपको पता है कि I S 800 कहाँ यूज़ हो रहा है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कोड हैं जिनके बारे में आपको पता नहीं होता है और एग्जामिनेशन में आ जाते हैं, आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये वीडियो सभी civil engineering एस्पिरेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो JE के एग्जामिनेशन को देने जा रहे हों, एसएससी JE हो, आरआरबी JE हो, डीडीए JE हो, कोई सा भी एग्जामिनेशन या फिर आपके AE के एग्जामिनेशन, JE AE दोनों ही एग्जामिनेशन में ये चीज़ें पूछी जाती हैं। वन बाई वन करके बात करते हैं गाइज। देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे कोड के नेम हमने लिख रखे हैं यहाँ पे और साइड में डिस्क्रिप्शन की वो कोड किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, बेसिकली यही आपसे पूछा जाता है। उस कोड को आपको पूरा डिटेल पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है, बस कोड का डिस्क्रिप्शन आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे यूज़ करते हैं। अब कोड तो बहुत सारे हैं, है ना, कुछ सेलेक्टेड कोड्स आपके सामने रख रहा हूँ और जब भी रिवीजन करना हो इन्हीं सभी कोड में से आप बार-बार रिवीजन करेंगे जहां से आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले देखिए लिखा हुआ है जैसे कि I S 605 specification for standard sand for testing of the cement, 516 method of testing of the strength of concrete, 457 practice for general construction of the plain reinforce concrete, I S 456 2000 जो कि हम लोग यूज करते हैं code for practice for plain cement and reinforce concrete. इसके बाद देखिए इस तरीके से सारे के सारे कोड लिखे हुए हैं। 455 उसका specification, I S 383 specification for coarse and fine aggregate, ये जो जितने भी कोड लिखे हुए हैं I S 1344, 1343, I S 1199, सारे के सारे ऑर्डर में ही लिखे हैं हमने। और यहाँ से आपको याद करने में थोड़ा सा आसानी होगा। ये पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, इसलिए बोल रहा हूँ कि ऑर्डर में है सारी सारी चीज़ें। शुरुआत में 4 5 6 इस तरीके से स्टार्ट हुआ, फिर उसके बाद 1 4 8 9, उसके बाद देखिए फिर 2 3 8, फिर 2 3 8 6, इस तरीके से पार्ट भी सारे के सारे ऑर्डर में ही प्लेस्ड हैं यहाँ पे जितने भी पार्ट्स हैं इसके। तो कहीं भी कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। अगर आप पूरा का पूरा ये पीडीएफ रिवाइज करते हो तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगी। सारे के सारे जैसे देख सकते हैं पार्ट 3 4 5, ये सब सारे के सारे किसके हैं, method of test for aggregate of concrete, उसी में पार्ट 5 जो है साउंडनेस के लिए है। पार्ट 6 क्या है, measuring mortar and making properties of the fine aggregate. इस तरीके से आपसे पार्ट भी पूछे जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं I S 2386, इस तरीके से I S, उसके पार्ट 8, उसके बाद यहाँ पे देखिए फिर 3085, उसके फिर 2770 पार्ट 1, 2645, इस तरीके से पूरे के पूरे जो हैं आपके IS Code इसमें लिस्टेड है।
वन बाई वन करके सारे के सारे कोड, इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट हैं जो आपसे अक्सर पूछे गए हैं, वो भी इसमें शामिल किया है मैंने, और जो आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे कि कभी कोई नए कोड आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि इसको रिवीजन और इतनी सारी चीज़ें याद कैसे करेंगे। तो देखिए जिसमें बहुत सारे कोड ऐसे हैं जिनके part one, part two, part three, nine, ten, eleven इस तरीके से जा रहे हैं। जैसे यहाँ पे देखिए पार्ट ट्वेल्व तक आ गए। तो इसमें आपको एक चीज़ कॉमन चीज़ जो आपको आइडेंटिफाई कराएगी कि आपका ऑप्शन कौन सा सही है, वो ये है कि भाई I S four zero three one है तो ये method of physical test of the hydraulic cement है, ठीक। अब इसमें पार्ट अगर स्पेसिफिक पूछा जाता है तो फिर अलग डिफ्रेंसिएशन होगा, लेकिन देखिए कहीं भी लिखा है four zero three one, four zero three one, हर जगह method of physical test of hydraulic cement, हर जगह ये मेंशन है, method of physical test of hydraulic cement. तो ये पूरी सभी के सभी जगह पे ये मेंशन है, तो वो परेशान होने वाली बात नहीं है। बस इसमें हाँ अलग अलग पार्ट लिखे हुए, determination of density, determination of drying shrinkage, ये अलग अलग चीज़ें यहाँ पे आपको दिख जाएंगी। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा उसका 15 पार्ट तक जा रहा है। उसके बाद फिर I S four eight four five इस तरीके से आगे भी सारे के सारे IS Code इसमें मेंशन है। और जितने भी कंक्रीट, सीमेंट कंक्रीट के कोड हैं आरसीसी से रिलेटेड हैं, वो सारे के सारे यहाँ पे रखे गए हैं। बाकी अर्थक्वेक और ये सब सारी चीज़ें, लोड वगैरह के क्लासिफिकेशन के कोड अलग हैं, उनको आप लोग छोटा मोटा दोहरा सकते हो, जो कि अक्सर पूछे गए हैं JE एग्जामिनेशन में। मोस्टली जो आपके जो आरसीसी से कोड पूछे जाते हैं, जो सीमेंट कंक्रीट से पूछे जाते हैं, वो सारे के सारे इसमें मैंने इंक्लूड कर दिए हैं। तो देख सकते हो गाइज इस तरीके से ये पूरा का पूरा I S seven eight six one, इस तरीके से I S फिर eight, eight four two five, eight one one two, फिर one zero zero seven eight, इस तरीके से यहाँ पहुँच गए हम लोग, नाइन थ्री सेवन सिक्स, ये पूरा का पूरा इस तरीके से यहाँ पे कोड प्लेस किया गया है। I S one one five seven eight, I S one five one zero, one two two six nine, I S one three three one one, बहुत बार एग्जामिनेशन में देखने को मिला है। इसका पार्ट वन पार्ट टू देखिए, method of non destructive testing of concrete, NDT जो हम लोग करते हैं उसके लिए, जिसमें अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट होता है, वो आपने पढ़ा होगा। यहाँ पे यूपीवी देखिए, यहाँ पे one three three one one nineteen ninety two part one में अल्ट्रासोनिक और रिबाउंड हैमर किसमें है, इसमें है। रिबाउंड हैमर पार्ट टू में है। पार्ट टू में कौन सा है, रिबाउंड हैमर टेस्ट। तो ये भी इंपॉर्टेंट टेस्ट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे देखते हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये सारे के सारे, अब यहाँ पे देखिए, अब एस पी सिक्सटीन आपसे पूछ लिया जाए, सपोज करो एस पी सिक्सटीन पूछ लिया जाए, तो design aid for reinforce concrete to I S four five six. Obvious सी बात है कि आपने एस पी थर्टी फोर बार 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 सुना होगा, I think वो भी मैंने इंक्लूड करा इसमें। एस पी ट्वेंटी फोर भी है, एस पी थर्टी फोर भी है। देखिए एस पी थर्टी फोर जो आपसे पूछ लिया जाता है जनरली उसका प्रोविजन भी यूज करते हैं, handbook on concrete reinforcement and detailing, ठीक है, ये हैंडबुक है किसके लिए, कंक्रीट रेनफोर्समेंट एंड डिटेलिंग के लिए। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, एस पी ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी फोर है।
अगर आपसे एग्जामिनेशन में ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी स्टूडेंट अब गलत करेगा। हाँ, रही बात की सर ये पूरी की पूरी पीडीएफ कहाँ पे मिलेगी, मैं आपको शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप्स में भी आपको शेयर कर दूंगा। इनफैक्ट यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी कोशिश करूँगा कि लिंक लगा दी जाए वीडियो के बाद में, अपलोड होने के बाद में। और आपको जो पेड क्लासेस में एस्पिरेंट हैं, जो जिनके पास अड्डा 247 का एप्लीकेशन है, उस पर कम्युनिटी ग्रुप में भी इसको पीडीएफ को डाल दूंगा ताकि वहाँ से भी बच्चे इजीली इसको ले सकें, फ्री ऑफ कॉस्ट सभी जगहों पे आप ले सकते हो। जो अड्डा के ऐप पे हैं, जो टेलीग्राम ग्रुप में हैं, सिविल बाई रजत सर में हैं, कहीं भी हैं आप जुड़े हुए हैं, आपको मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है, प्रॉपरली इसको अच्छे से रिवाइज करना है, अपने एग्जामिनेशन के पहले एक बार देख लेना है। हल्का फुल्का भी अगर देखा हुआ चीज़ अगर आपको दिखता है एग्जामिनेशन में तो आप गलत नहीं करते हो, आप उसको सही टिक कर देते हो। मे भी हो सकता है कोई सोचे कि सर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है तो आप बहुत ज़्यादा मत करो, आप इसमें से कम करो, कुछ करो, सेलेक्टेड करो, लेकिन आप देख के जाओ ज़रूर कि कौन-कौन सी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और बाकी मैं कह रहा हूँ जो बच्चे अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं उनकी क्लासेस प्रॉपर चल रही हैं। civil engineering महापैक में आपको लगातार क्लासेस मिलती रहती हैं, रिकॉर्डेड वीडियो सारे अवेलेबल हैं। अगर कोई भी सब्जेक्ट आपका वीक है, रिकॉर्डेड सेशन देखो, लाइव क्लासेस अगर आपके पास टाइम है तो लाइव क्लासेस देखिए। आप 2024 के एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो, नेक्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो, या 2023 में आने वाले एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो, सारे एग्जामिनेशन की क्लासेस में मिल जाती हैं। civil engineering का one stop solution, test series, live classes, e book, recorded video, सब कुछ इसमें अवेलेबल है। अड्डा247 के एप्लीकेशन पे आपको ये बैच भी मिल जाता है। मिनिमम प्राइस में ज्वाइन करने के लिए डिस्काउंट कूपन कोड Y293 यूज़ करिए और इस पर्टिकुलर बैच में एनरोल करके अपनी क्लासेस स्टार्ट कीजिए। Thank you so much, bye bye, take care. मिलता हूँ आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning guys, thank you.